नगर निगम में आउट्सोर्सिंग के माध्यम से लगभग 200 चालक नियुक्त किये गए हैं। चालकों के वेकतन संबंदी विबिन समस्याओं को लेकर उनकी आवाद बुलंद करने के लिए रवीवार को बेतिया हाता इस्तित मुंशी प्रेम चंद पार्क में नगर निगम आ दस्तियों में कोशल कुमार शुकला अध्यच, विशेश्वर मिश्रा उपाध्यच, शर्वन कुमार दुब्य महामंत्री, दिनेश कुमार यादव और अभिनो पांडे मंत्री, जगरनात यादव, कोशा अध्यच नियुक्त किये गए हैं। इस आसर पर संजय पांडे, च जेशनात पांडे और कोशल कुमार शुकला ने कहा। अध्यक जी लेकिन सबको आउगत कराना चाहिए था, अंदिकार में रखके कीक चलिए, बेतन के लिए मीचिंग होगा। जी काम में बिन ब्याधा आती है, तब हैं माना जाता है कि यह आज का काम जो वश्यूप है। यह तकिर्थ का का नियम है कि हसुख काम में बिलने ज्यादा आती है और आपके बीच में भी जो कुछ लोग आपकी एकता को देख करके आपके समन्य को देख करके चिंतित थे बीच के माला पैना करके उनका स्वागत करेंगे कि नच को अपके एकता हुथ जिन आपके आपके अपके एकता perquè नहीं कराप ने सान रसे एकता है जिन्दाबार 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 जिन्द बहुत दिनों से जो है इनकी समस्याएं जो हो वह लंबित थी, समय से जो हो सेंक्षन नहीं होता था, समय से जो हो भुगतान नहीं होता था, इन सब समस्याओं को ले करके एक संगठन बनाने की आओ सकता थी, जो इसका चुनाव आज जो है कुसल संपन हुआ, जिसमें कुसल क प्रेक्रिया इनका रजिस्ट्रेशन कराने की है और रेजिस्ट्रेशन कराने के बाद जो हो फिर जो है यह अपना कारिप्राम प्रारम करेंगे करमचारियों की लड़ाई करमचारियों की एकता के बल पर हम आगे की लड़ाई लड़ेंगे जिस तरह से करमचारियों ने अध्यक्सपत पर मुझे चैन करके हमको एक जिम्मेदारी दी है हम आउट्सोर्सिंग करमचारियों को समय से बेतन मिले उनके पीफ का उनके बीमा का हिसाब हो उन करमचारियों को यहां से ले करके सासन तक नियमित कराने के लिए भी हम संगर्स करेंगे और आने वाले समय में जो भी इस्थिती परिस्थिती आउट्सोर्सिंग करमचारियों के सामने उत्पन होंगे हर परिस्थिती से हम लड़ने का काम करेंगे जिसमें हमारे सभी करमचारियों का सहजोग रहेगा और हमारे नगर नियम में जितने भी हमारे करमचारी परमाने नियमित करमचारियों की जो यह संगठन है आज यहां पर 55-56 संगठन के सभी पदारिकारी मौजूद है इसलिए हम अपनी लड़ाई सभी लोगों के सहजोग से जिस तरह पूर्व में लड़ते रहे आगे भी हम लड़ते रहेंगे इन्हें किसी प्रकार का कोई कस्ट हम नहीं होने देंगे और हम करमचारियों से भी अपील करेंगे आउट्सोर्सिंग करमचारियों से कि वो अपने जो उनको दायत नगर निगम के द्वारा सौपा गया है उसका निर्वहन हिमानदारी के साथ करें इसमें किसी प्रकार का कोई समझावता नहीं होगा जो करमचारियों को ड्यूटी मि मिली है उनको जो सेवा करनी है उस सेवा को वह इमानदारी से करें बाकि उनके समस्याव के लिए हम लोग संगर्स करते रहेंगे